नमस्कार दोस्तों, विकास STUDY circle के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज 22 मार्च 2023 से संबंधित जो महत्वपूर्ण Current Affairs है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। आप लोग दोस्तों वीडियो के साथ अंत तक अवश्य बने रहें तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में जारी वैश्विक खुशहाली सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो दोस्तों वैश्विक खुशहाली सूचकांक वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जो है इसमें भारत की रैंक की बात की जाए तो है 126 और पहले स्थान पर कौन सा देश रहा तो फिनलैंड जो है दोस्तों पहले स्थान पर रहा और इस बार दोस्तों लगातार छठवीं बार जो है फिनलैंड पहले स्थान पर रहा है। अंतिम स्थान एक सौ सैंतीसवां स्थान किसका है तो अफगानिस्तान का दोस्तों जो है अंतिम स्थान है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है दोस्तों प्रश्न कि वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है 126, पहले स्थान पर कौन है तो फिनलैंड और अंतिम स्थान पर कौन है तो अफगानिस्तान। इसे जारी कौन करता है तो दोस्तों U N S S D N जो है वह दोस्तों इसे जारी करती है। जो यू एन दोस्तों संयुक्त राष्ट्र सस्टेनेबल सॉल्यूशन डेवलपमेंट नेटवर्क यह दोस्तों इसे जारी करने वाली संस्था है, ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए विश्व खुशहाली दिवस कब मनाया जाता है तो 20 मार्च को दोस्तों विश्व खुशहाली दिवस मनाया जाता है। और इस बार की दोस्तों थीम क्या है तो बी माइंडफुल, बी ग्रेटफुल और बी काइंड, यह विश्व खुशहाली दिवस 2023 की थीम है। और विश्व खुशहाली दिवस मनाया कब जाता है तो 20 मार्च को। और 20 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है तो विश्व गौरैया दिवस, गौरैया दिवस, गौरैया दिवस भी दोस्तों 20 मार्च को ही मनाया जाता है। आगे देखिएगा, अगला पॉइंट है दोस्तों क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023, इसमें भारत की रैंक क्या है तो इसमें भारत की रैंक है आठवीं। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 है, इसमें भारत की रैंक आठवीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में I T U W S I S 2023 पुरस्कार किस भारतीय पहल को प्रदान किया गया? तो दोस्तों डब्ल्यू एस आई एस इसका फुल फॉर्म क्या होगा? World summit on the information society, या इसका दोस्तों फुल फॉर्म होगा। तो या दोस्तों पुरस्कार किसे दिया गया, किस भारतीय पहल को दिया गया? तो ऑडिट ऑनलाइन ऐप जो है दोस्तों इसे I T I T U W S I S पुरस्कार दिया गया है। या दोस्तों ऑडिट ऑनलाइन जो ऐप है यह पंचायती राज मंत्रालय द्वारा 2020 में लॉन्च किया गया था, ध्यान रखिएगा। ऑडिट ऑनलाइन ऐप जो है किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया तो पंचायती राज मंत्रालय द्वारा। तो दोस्तों जो डब्ल्यू एस आई एस है इसका फुल फॉर्म क्या होगा? World summit on the information society. और यह दोस्तों जो पुरस्कार है यह जिनेवा स्विट्जरलैंड में प्रदान किया जाएगा, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट है दोस्तों, जलदूत ऐप किसने लॉन्च किया? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय जो है दोस्तों, ग्रामीण विकास मंत्रालय, उसके द्वारा ही जलदूत ऐप लॉन्च किया गया। बेली के स्पोर्ट मेडल 2022 यह किसे दिया गया? तो सुभाष बाबू को दोस्तों बेली के स्पोर्ट मेडल 2022 दिया गया है। अगला है प्रश्न, पर्यावरण पुरस्कार चैंपियन ऑफ the earth पुरस्कार 2022 यह किसे दिया गया? तो पर्यावरण पुरस्कार जो है चैंपियन ऑफ the earth 2022 यह दिया गया है पूर्णिमा देवी वर्मन को, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है दोस्तों, किस भारतीय उद्योगपति को विशिष्ट सेवा के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में नियुक्त किया गया? तो दोस्तों जो रतन टाटा जी हैं भारतीय उद्योगपति, इन्हें दोस्तों ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में शामिल किया गया है। ध्यान रखिएगा, ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में रतन टाटा जी को शामिल किया गया। और किस लिए दोस्तों यह अवार्ड इन्हें दिया गया, इसमें शामिल किया गया? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया को के संबंध जो है इनको बेहतर करने के लिए दोस्तों जो है ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में इन्हें नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने भारत महोत्सव 2023 का उद्घाटन कहाँ किया है? तो दोस्तों जो विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी हैं, इन्होंने दोस्तों भारत महोत्सव जो 2023 है इसका उद्घाटन कुवैत में किया है, ध्यान रखिएगा। और जो भारत महोत्सव है दोस्तों यह किसके द्वारा आयोजित किया जा रहा है? तो संस्कृत मंत्रालय द्वारा, संस्कृत मंत्रालय द्वारा दोस्तों आयोजित किया जा रहा है, ध्यान रखें। और आयोजन कहाँ हो रहा है? तो कुवैत में। अगला प्रश्न है, दसवां भारतीय जो फिल्म महोत्सव है, दसवां भारतीय फिल्म महोत्सव यह कहाँ आयोजित हो रहा है? तो बुसान दक्षिण कोरिया में आयोजित किया जा रहा है दसवां भारतीय फिल्म महोत्सव। अगला है पहला सिलहट सिलचर महोत्सव यह कहाँ आयोजित किया जा रहा है? तो बराक घाटी असम में दोस्तों आयोजित किया जा रहा है। और यह भारत और बांग्लादेश के मध्य दोस्तों आयोजित हो रहा है। पहला जो सिलहट सिलचर महोत्सव है यह भारत और बांग्लादेश के दोस्तों संबंधों को प्रगाढ़ करने, करने के लिए दोस्तों महोत्सव आयोजित किया गया है। और आयोजन हो कहाँ रहा है? तो बराक घाटी असम में। और दसवां भारतीय फिल्म महोत्सव यह कहाँ आयोजित किया गया? तो बुसान दक्षिण कोरिया में। अगला है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय लुसोफोन महोत्सव यह कहाँ आयोजित हो रहा है? तो गोवा में। अंतर्राष्ट्रीय लुसोफोन महोत्सव गोवा में आयोजित हो रहा है। और अगला पॉइंट है दोस्तों सत्ताईसवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, सत्ताईसवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव जो है यह केरल में दोस्तों आयोजित होगा। और इसमें फोकस कंट्री कौन सा है? सर्बिया, ध्यान रखिएगा। सत्ताईसवां जो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव है, सत्ताईसवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव यह कहाँ आयोजित किया गया? केरल में। और इसमें फोकस कंट्री कौन है? तो दोस्तों सर्बिया।
अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? मैंने बताया बीस मार्च को दोस्तों विश्व गौरैया दिवस मनाया जाता है और यह दोस्तों 2010 में पहली बार मनाया गया था। 2023 की थीम क्या है दोस्तों? तो I love sparrow यह 2023 की थीम है। ध्यान रखिए दोस्तों, I love sparrow जो है यह 2023 की थीम है। और विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? तो 20 मार्च को। शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया जाता है? एक मार्च को दोस्तों शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तो तीन मार्च को दोस्तों विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है। आगे देखिएगा, विश्व उपभोक्ता संरक्षण दिवस, विश्व उपभोक्ता संरक्षण दिवस यह कब मनाया जाता है? पंद्रह मार्च को। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? सोलह मार्च को। तो दोस्तों ध्यान रखें, विश्व उपभोक्ता संरक्षण दिवस पंद्रह मार्च को मनाया जाता है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? सोलह मार्च को। अगला प्रश्न है दोस्तों, नेपाल के नए उपराष्ट्रपति कौन हैं? तो राम सहाय प्रसाद जो यादव हैं, यह नेपाल के नए उपराष्ट्रपति नियुक्त किए गए हैं। और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन हैं? तो पुष्प कमल दहल जो प्रचंड हैं, यह नेपाल के प्रधानमंत्री हैं। और राष्ट्रपति कौन हैं? तो दोस्तों हाल ही में राष्ट्रपति कौन चुने गए थे? रामचंद्र पौडेल या दोस्तों नेपाल के नए राष्ट्रपति चुने गए थे। और इससे पूर्व राष्ट्रपति कौन थी? तो विद्या देवी भंडारी। ध्यान रखिए, रामचंद्र पौडेल जो हैं दोस्तों, इन्होंने सुभाष चंद्र नेमबांग को हराया है। तो नेपाल के नए उपराष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया? राम सहाय प्रसाद यादव। और नए राष्ट्रपति कौन हैं? तो रामचंद्र पौडेल या दोस्तों नए राष्ट्रपति हैं। आगे देखिएगा, चेक गणराज्य के नए राष्ट्रपति कौन हैं? तो चेक गणराज्य जो है इसके नए राष्ट्रपति हैं पेट्रो पावेल। इक्वेटोरियल गिनी जो है इसके नए प्रधानमंत्री कौन है? मैनुअल रोकाबोटा जो हैं दोस्तों, यह इक्वेटोरियल गिनी के नए राष्ट्रपति हैं। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है दोस्तों, पोषण अभियान के तहत प्रतिवर्ष पोषण पखवाड़ा मनाया जाता है, यह जो पोषण अभियान है यह कब प्रारंभ हुआ था? तो दोस्तों पोषण अभियान के तहत प्रतिवर्ष पोषण पखवाड़ा मनाया जाता है और जो पोषण अभियान है यह कब शुरू हुआ? तो 8 मार्च 2018 से, 8 मार्च 2018 से पोषण अभियान जो है शुरू किया गया था। और पोषण पखवाड़ा की बात की जाए तो 20 मार्च से 3 अप्रैल तक दोस्तों 15 दिन का समय जो है इसमें ही यह पोषण पखवाड़ा जो है मनाया जाता है। यह दोस्तों जो पोषण अभियान है यह किसके द्वारा शुरू किया गया? महिला बाल विकास मंत्रालय जो है इसके द्वारा ही यह अभियान शुरू किया गया था। और 2023 की इसकी थीम क्या है? तो थीम है दोस्तों सभी के लिए पोषण। ध्यान रखिए दोस्तों 2023 की थीम है सभी के लिए पोषण। और पोषण अभियान का प्रारंभ कब किया गया था? तो 8 मार्च को दोस्तों इसकी शुरुआत की गई थी। आगे देखिएगा दोस्तों, अगला प्रश्न है दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए नवजात शिशु देखभाल सप्ताह यह कब मनाया जाता है तो दोस्तों नवजात शिशु देखभाल सप्ताह पंद्रह से इक्कीस नवंबर तक दोस्तों जो है यह सप्ताह मनाया जाता है। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में मृत्यु या विकलांगता के मामले में अंत्योदय परिवारों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए दयालु योजना कहाँ प्रारंभ की गई? तो दोस्तों मृत्यु या विकलांगता के मामले में अंत्योदय परिवारों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए दयालु योजना जो है दोस्तों यह हरियाणा द्वारा शुरू की गई है, हरियाणा द्वारा। और वर्तमान में दोस्तों हरियाणा के जो सीएम है, चीफ मिनिस्टर, वह कौन है? तो दोस्तों मनोहर लाल खट्टर खट्टर जी जो हैं यह हरियाणा के चीफ मिनिस्टर वर्तमान में हैं। अगला पॉइंट है दोस्तों, पैंतीसवां वसंत महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो पंचकुला हरियाणा में दोस्तों पैंतीसवां वसंत महोत्सव आयोजित किया गया हरियाणा में। दोस्तों मैंने बताया है पहला भारत का पहला दोस्तों अगर अनाज एटीएम या ग्रेन एटीएम ग्रेन एटीएम कहाँ स्थापित किया गया तो वह दोस्तों हरियाणा में ही स्थापित किया गया। और इंटरनेशनल सोलर सोलर अलायंस जो है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन इंटरनेशनल सोलर अलायंस, इसका दोस्तों मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय भी दोस्तों हरियाणा में ही है। यह दोस्तों एकमात्र जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जिसका मुख्यालय भारत में है और वह अभी कहाँ है तो हरियाणा में है, ध्यान रखिएगा। अगला दोस्तों प्रश्न है, छब्बीसवीं अखिल भारतीय वन प्रतियोगिता जो है इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो आयोजन दोस्तों पंचकुला हरियाणा में ही किया गया। और पहले स्थान पर कौन रहा? तो छत्तीसगढ़ जो है दोस्तों यह इसमें पहले स्थान पर रहा है। आगे देखिएगा, उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र जो है वह कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो दोस्तों उत्तर भारत का पहला, मैंने बताया था पिछली क्लासों में, उत्तर भारत का जो पहला परमाणु संयंत्र है यह फतेहाबाद हरियाणा में जो है स्थापित किया जाएगा। दोस्तों यह उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र है जो कहाँ स्थापित किया जाएगा? फतेहाबाद हरियाणा में। इसके अलावा दोस्तों अगर भारत के जो परमाणु संयंत्र है उनकी बात की जाए तो देखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि कैगा परमाणु संयंत्र कहाँ है, कैगा परमाणु संयंत्र, परमाणु संयंत्र यह दोस्तों कहाँ है? तो कर्नाटक में है कैगा, कर्नाटक में। इसके अलावा दोस्तों अगर तारापुर पूछा जाए, तारापुर परमाणु संयंत्र यह कहाँ है? तो महाराष्ट्र में है दोस्तों, तारापुर महाराष्ट्र में है। उसके अलावा काकरापार, काकरापार, काकरापार कहाँ है? तो दोस्तों काकरापार परमाणु संयंत्र है गुजरात में, काकरापार परमाणु संयंत्र कहाँ है? गुजरात में है। उसके अलावा दोस्तों नरौरा कहाँ है? नरौरा परमाणु संयंत्र यह उत्तर प्रदेश में आपके है, उत्तर प्रदेश में है। उसके अलावा दोस्तों अगर कलपक्कम और कुडनकुलम की बात की जाए, कलपक्कम और कुडनकुलम, कुडनकुलम ये दोस्तों दोनों जो हैं वह तमिलनाडु में है, तमिलनाडु में है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों। कैगा कहाँ है? कैगा है कर्नाटक में। तारापुर परमाणु संयंत्र कहाँ है? महाराष्ट्र में है। काकरापार परमाणु संयंत्र या गुजरात में है। नरौरा जो है वह उत्तर प्रदेश में है। और कलपक्कम और कुडनकुलम ये दोनों दोस्तों जो है वह तमिलनाडु में है। और कुडनकुलम जो है दोस्तों ध्यान रखें यह सबसे बड़ा है, सब भारत का सबसे बड़ा परमाणु संयंत्र है। ध्यान रखिएगा कुडनकुलम जो तमिलनाडु में है यह भारत का सबसे बड़ा परमाणु संयंत्र है, तो ध्यान रखिए दोस्तों। आगे देखिएगा, अगला दोस्तों है national national race walking championship 2023, इसका आयोजन कहाँ किया गया? झारखंड में दोस्तों नेशनल रेस वॉकिंग चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है। अगर आप अभी दोस्तों एक रेस हुई थी frozen lake, frozen lake race, यह दोस्तों कहाँ आयोजित की गई थी? तो दोस्तों यह लद्दाख में, लद्दाख में आयोजित की गई थी। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है संगीत अकादमी द्वारा संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 इसे दोस्तों किसे सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो संगीत अकादमी के द्वारा दोस्तों संगीत कलानिधि जो पुरस्कार है 2023 यह बॉम्बे जयश्री को दिए जाने की घोषणा की गई है। यह दोस्तों जो नृत्य कलानिधि पुरस्कार है यह किसे दिया जाएगा? तो वसंत लक्ष्मी जो हैं दोस्तों उन्हें नृत्य कलानिधि पुरस्कार दिया जाएगा। और वसंत लक्ष्मी लक्ष्मी जी जो हैं यह भरतनाट्यम और कुच कुचिपुड़ी की उत्कृष्ट नर्तक हैं। ध्यान रखिएगा, नृत्य कलानिधि पुरस्कार किसे दिया जाएगा? वसंत लक्ष्मी जी को, जो कि भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी की नर्तक हैं। आगे देखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए ग्रैमी अवार्ड 2022 या किसे दिया गया? तो रिकी केज को दोस्तों ग्रैमी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया। Matrubhumi book of the year पुरस्कार या किसे दिया गया? तो डॉक्टर पैगी मोहन को दोस्तों Matrubhumi book of the year पुरस्कार 2022 दिया गया है। गोल्डन बुक अवार्ड 2023 या किसे दिया गया? तो राखी कपूर जो हैं दोस्तों इन्हें गोल्डन बुक अवार्ड 2023 जो है इसे सम्मानित किया गया। उसके अलावा दोस्तों राजा राम मोहन राय पुरस्कार 2023 या किसे दिया गया? तो ए बी के प्रसाद जो हैं उन्हें दोस्तों राजा राम मोहन राय पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया।
आज का हमारा अंतिम दोस्तों पॉइंट है, देखिएगा, अकबर ककटिल पुरस्कार 2023 यह किसे दिया गया? तो दोस्तों यह दिया गया सुभाष चंद्रन को। और जो सुभाष चंद्रन है इन्हें दोस्तों पुरस्कार दिया गया है अकबर ककटिल पुरस्कार। और इनका उपन्यास कौन सा है? तो उपन्यास इनका दोस्तों समुद्रशिला। तो ध्यान रखिए दोस्तों, ग्रैमी अवार्ड किसे दिया गया? रिकी केज को, Mathrubhumi book of the year पुरस्कार डॉक्टर पैगी मोहन को, golden book award Rakhi Kapoor को, राजा राम मोहन राय पुरस्कार 2023 यह ए बी के प्रसाद को दिया गया और अकबर ककटिल पुरस्कार यह सुभाष चंद्रन को दिया गया है। उपन्यास इनका है समुद्रशिला। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि भरतनाट्यम जो है यह कहाँ का दोस्तों नृत्य है, तो तमिलनाडु का है, तमिलनाडु का। और कुचिपुड़ी कहाँ है, कहाँ का है दोस्तों? तो आंध्र प्रदेश का, आंध्र प्रदेश का दोस्तों नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो भरतनाट्यम है तमिलनाडु का है, कुचिपुड़ी कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का है। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे करंट अफेयर की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।